दुनिया भर में आज मनाया जा रहा है सातवां अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस। राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी किया योग। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के अवसर पर कहा कि कोरोना महामारी संकट के बीच उम्मीद की किरण बना हुआ है योग। शारीरिक शक्ति ही नहीं, मानसिक रूप से चुस्त दुरुस्त करता है योग। देश भर में आज से 18 वर्ष से अधिक आयु के लोगों के लिए केंद्र सरकार की तरफ से मुफ्त टीकाकरण महाअभियान की हुई शुरुआत। इस चरण में सबसे ज्यादा लाभ गरीबों, मध्यम वर्ग और देश के युवाओं को होगा। और मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने लखनऊ के सिविल अस्पताल जाकर कोविड के टीकाकरण बूथ का किया निरीक्षण। मुफ्त वैक्सीन के अभियान के लिए प्रधानमंत्री को दिया धन्यवाद। नमस्कार, मैं हूँ विजय श्रीवास्तव। योग दुनिया को भारत की अनुपम देन है। योग से तात्पर्य शरीर, मन और आत्मा के मिलन से है। इसमें शरीर, मन और आत्मा का पथ एक हो जाता है। इसका अभ्यास करके हम एक समग्र जीवन जी सकते हैं और समाज में सकारात्मकता ला सकते हैं। साथ में अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस की आप सभी को शुभकामनाएँ। दुनिया भर में आज सातवां अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया जा रहा है। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस पर राष्ट्रपति भवन में योग किया। ट्वीट पर दिए अपने संदेश में राष्ट्रपति ने कहा कि अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस की सभी को बधाई। हजारों वर्षों से लाखों करोड़ों लोगों को स्वस्थ और खुशहाल जीवन का वरदान, शरीर और मन के संयोजन का साधन योग के रूप में हमारे ऋषियों ने विश्व को दिया है। मानवता को यह भारत के अनुपम देन है। योग कोविड 19 के संदर्भ में भी सहायक हो सकता है। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के मौके पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि कोरोना महामारी के संकट के बीच योग उम्मीद की किरण बना हुआ है। कोरोना काल में भले ही सार्वजनिक कार्यक्रम नहीं हुए हों, लेकिन योग दिवस को लेकर उत्साह कम नहीं हुआ है।
आज जब पूरा विश्व कोरोना महामारी का मुकाबला कर रहा है तो योग उम्मीद की एक किरण भी बना हुआ है। दो वर्ष से दुनिया भर के देशों में और भारत में भले ही बड़ा सार्वजनिक कार्यक्रम आयोजित नहीं हुआ हो, लेकिन योग दिवस के प्रति उत्साह जरा भी कम नहीं हुआ है।
पीएम मोदी ने अपने संबोधन में कहा कि योग सिर्फ़ शारीरिक शक्ति ही नहीं, बल्कि मानसिक रूप से भी चुस्त दुरुस्त करता है। पीएम मोदी ने यह भी कहा कि योग हमें स्ट्रेस और स्ट्रेंथ और निगेटिव से क्रिएटिविटी की रास्ता दिखाता है। योग हमें अवसाद से उमंग और प्रमाद से प्रमाद तक, प्रसाद तक ले जाता है।
योग से हमें ये अनुभव होता है कि हमारी विचार शक्ति, हमारा आंतरिक सामर्थ्य इतना ज्यादा है कि दुनिया की कोई परेशानी, कोई भी नेगेटिविटी हमें तोड़ नहीं सकती। योग हमें स्ट्रेस से स्ट्रेंथ की ओर और नेगेटिविटी से क्रिएटिविटी का रास्ता दिखाता है। योग हमें अवसाद से उमंग और प्रमाद से प्रसाद तक ले जाता है।
साथ ही पीएम मोदी ने यह भी कहा कि भारत के ऋषियों ने भारत में जब भी स्वास्थ्य की बात की है तो इसका मतलब केवल शारीरिक स्वास्थ्य नहीं रहा, इसलिए योग में फ़िज़िकल हेल्थ के साथ मेंटल हेल्थ पर भी ज़ोर दिया गया है। जब भारत ने यूनाइटेड नेशंस में अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस का प्रस्ताव रखा था तो उसके पीछे यही भावना थी कि ये योग विज्ञान पूरे विश्व के लिए सुलभ हो। पीएम मोदी ने कहा कि भारत अब विश्व स्वास्थ्य संगठन के साथ मिलकर एम योगा ऐप की शुरुआत करने जा रहा है। इस मोबाइल ऐप में योग के अलग अलग आसन और अन्य जानकारियाँ मिल पाएँगी, जो अलग अलग भाषाओं में उपलब्ध रहेंगी। पीएम मोदी ने कहा कि सबको साथ लेकर चलने वाले इस योग यात्रा को हमें और आगे बढ़ाना है।
जब भारत ने यूनाइटेड नेशंस में अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस का प्रस्ताव रखा था तो उसके पीछे यही भावना थी कि योग विज्ञान पूरे विश्व के लिए सुलभ हो।
आज इस दिशा में भारत ने यूनाइटेड नेशंस WHO के साथ मिलकर एक और महत्वपूर्ण कदम उठाया है। अब विश्व को एम योगा एम योगा ऐप की शक्ति मिलने जा रही है। इस ऐप में कॉमन योगा प्रोटोकॉल के आधार पर योग प्रशिक्षण के कई वीडियोस दुनिया की अलग अलग भाषाओं में उपलब्ध होंगे।
सूचना और प्रसारण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने अपने आवास पर अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के अवसर पर योगाभ्यास किया। ट्विटर पर प्रकाश जावड़ेकर ने कहा कि सुबह योग करने से सकारात्मक ऊर्जा के साथ दिन रोशन होता है। जावड़ेकर ने यह भी कहा कि योग को अपनी दिनचर्या का हिस्सा बनाया जाए। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने सातवें अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के अवसर पर प्रदेशवासियों को हार्दिक बधाई और शुभकामनाएँ दी हैं। उन्होंने कहा है कि योग भारत की प्राचीन विद्या और हमारी ऋषि परंपरा का प्रसाद है। योग के माध्यम से जीवन में स्वास्थ्य, सुख, शांति, समन्वय तथा कल्याण संभव है। मुख्यमंत्री ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के प्रयासों से योग को अंतर्राष्ट्रीय पहचान प्राप्त हुई है। योग नकारात्मकता को दूर करने और शारीरिक व मानसिक रूप से स्वस्थ और निरोग रहने का एक महत्वपूर्ण साधन है। सातवें अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस का विषय योगा फॉर वेलनेस निर्धारित किया गया है। इस वर्ष ये आयोजन शारीरिक और मानसिक कल्याण के लिए योग का अभ्यास करने पर केंद्रित होगा।
अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के अवसर पर मैं प्रदेश के सभी नागरिकों को हृदय से बधाई देता हूँ। हम सब जानते हैं कि देश के यशस्वी प्रधानमंत्री आदरणीय श्री नरेंद्र मोदी जी के प्रयास से संयुक्त राष्ट्र संघ ने आज से छह वर्ष पूर्व भारत की इस प्राचीन विधा योग को अंतर्राष्ट्रीय मान्यता देते हुए 21 जून की तिथि को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के रूप में मान्यता दी थी। तब से प्रतिदिन 21 जून की तिथि अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के अवसर के रूप में पूरे देश में और पूरी दुनिया में मनाई जा रही है। ये भारत के लिए एक गौरव का क्षण है कि जब हम अपने ऋषि परंपरा के इस अनमोल उपहार को लोक कल्याण के लिए और मानवता के कल्याण के लिए इस अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के अवसर पर प्रदान करने में सफल हो पा रहे हैं।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि केंद्र सरकार आज से हर भारतवासी को मुफ्त वैक्सीन का कार्यक्रम शुरू कर रही है। वैक्सीन अभियान के इस चरण से सबसे बड़ा लाभ गरीबों, मध्यम वर्ग, देश के युवाओं को होगा। हम भारतवासी वैक्सीन लगवाएँगे और मिलकर कोरोना को हराएँगे। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के इस आह्वान के बाद केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने भी कहा है कि वैक्सीन आज हमारे बीच एक सुरक्षा कवच है। हम ये सुनिश्चित करेंगे कि हर देशवासी को वैक्सीन मिले। उन्होंने कहा, भारत सरकार के प्रयासों से देश में 18 साल से ऊपर के सभी नागरिकों को मुफ्त में वैक्सीन दी जाएगी।
21 जून से ही पूरे भारत में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के आशीर्वाद से, भारत सरकार के प्रयास से, भारत सरकार के द्वारा उपलब्ध कराए गए फंड्स के माध्यम से हर 18 साल से ऊपर के भारतवासी को देश के हर सरकारी स्वास्थ्य केंद्र पर जहां जहां भी वैक्सीनेशन सेंटर्स बनाए गए हैं, वहां पर भारत सरकार के द्वारा उपलब्ध कोविड के खिलाफ वैक्सीन निःशुल्क उपलब्ध कराई जाएगी। इसलिए हम सब अपना कर्तव्य निभाते हुए अपने परिवार में, अपने मित्रों की टोली में, अपने वर्क प्लेस पर ये सुनिश्चित करें कि हर भारतवासी जल्दी से जल्दी वैक्सीनेट हो।
मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने केंद्र सरकार के सहयोग से आज से शुरू हुए वैक्सीनेशन का सिविल अस्पताल जाकर निरीक्षण किया। उन्होंने वैक्सीनेशन कराने आए लोगों से जानकारी प्राप्त की। इस अवसर पर उन्होंने कहा कि 7,600 वैक्सीनेशन सेंटर पर 18 से 44 वर्ष के आयु के लोगों का वैक्सीनेशन किया जा रहा है। प्रतिदिन 6 लाख लोगों का वैक्सीनेशन किया जाना है। वैक्सीनेशन का कार्यक्रम 16 जनवरी से ही प्रदेश में संचालित किया जा रहा है। 1 जुलाई से 10 से 12 लाख लोगों का प्रतिदिन वैक्सीनेशन किए जाने की योजना है। इसके लिए उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का धन्यवाद ज्ञापित किया है। उन्होंने लोगों को फ्री में वैक्सीन उपलब्ध करवाई है।
पहली मई से 18 से 44 आयु वर्ग के लोगों को वैक्सीन देने का कार्यक्रम चलाया गया। वैक्सीनेशन का यह कार्यक्रम 18 से 44 के बीच में राज्य सरकारें अपने स्तर पर करवा रही थीं और 45 वर्ष से ऊपर के सभी लोगों के लिए भारत सरकार मुफ्त में वैक्सीन उपलब्ध करा रही थी। लेकिन मैं आभार व्यक्त करना चाहूँगा आदरणीय प्रधानमंत्री जी का, जिन्होंने 18 वर्ष से ऊपर के सभी लोगों को मुफ्त में वैक्सीन भारत सरकार ने देने की कार्रवाई प्रारंभ की और आज से प्रदेश के अंदर 7600 से अधिक बूथ पर वैक्सीनेशन का एक कार्यक्रम अब प्रारंभ हो चुका है। हम लोगों ने आज से लक्ष्य रखा है कि हम 6 लाख वैक्सीन प्रतिदिन देंगे और जुलाई प्रथम सप्ताह से 10 लाख से 12 लाख वैक्सीन प्रतिदिन देने का लक्ष्य रखा गया है, जिससे हम लोग दिसंबर तक 18 वर्ष से अधिक आयु के प्रत्येक नागरिक को पूरी तरह वैक्सीनेट करते हुए कोरोना महामारी का एक सुरक्षा कवच प्रदान कर सकें। यहाँ पर भी आपने देखा होगा, पहले केवल दो बूथ संचालित होते थे, आज से यहाँ चार बूथ संचालित हो रहे हैं और इन सभी के माध्यम से अधिक से अधिक लोगों को वैक्सीन देने, मुफ्त में वैक्सीन देने और समय पर वैक्सीन देने के जिस लक्ष्य को लेकर के आदरणीय प्रधानमंत्री जी मंत्री जी की मंशा है, उसके अनुरूप राज्य सरकार हर एक नागरिक को मुफ्त में वैक्सीन देने के उस संकल्प को साकार करने की दिशा में कदम बढ़ा रहा है। यहाँ के साथ साथ प्रदेश के भी विभिन्न सभी जनपदों में ये कार्यक्रम सफलतापूर्वक आगे चल रहा है।
सिविल अस्पताल में आज से शुरू हुए वैक्सीनेशन के लिए व्यापक व्यवस्था की गई है। पहले से संचालित दो बूथों की जगह चार बूथ बनाए गए हैं। महिलाओं के लिए अलग बूथ बनाया गया है। लोगों से कोविड प्रोटोकॉल के साथ वैक्सीनेशन कराने का आग्रह किया जा रहा है। अधिक से अधिक लोग वैक्सीनेशन लगवाएँ, इसके लिए सारी सुविधाएँ अस्पताल में मुहैया कराई गई हैं।
अलग से हमारे यहाँ आज ड्राइव तो वहीं हम लोगों ने बूथ अलग से बनाए हुए हैं ये अठारह से चौवालीस वालों के लिए। महिला बूथ अलग है हमारे यहाँ और पुरुषों का बूथ अठारह चौवालीस का अलग से बना हुआ है। आज हमारे पास जो टोकन बांट रहे हैं जिससे भीड़ भाड़ न हो, जिसका स्लॉट बुक है टोकन ले तब जाए वहाँ पे। इसलिए हम लोगों ने व्यवस्था बनाया हुआ है कि लोगों के पास भीड़ ना हो, उनको किसी तरह की हाँ दिक्कत ना हो किसी तरह की। मैक्सिमम लोगों को हम लोग बेनिफिट करा पाएँ, वैक्सीनेट करा पाएँ, ये हम लोगों का प्रयास है।
आज अंतर्राष्ट्रीय योगा दिवस मनाया जा रहा है। इस अवसर पर भारत सरकार के संस्कृति मंत्रालय द्वारा विभिन्न संरक्षित स्मारकों में योगा का आयोजन किया गया। लखनऊ के रेजिडेंसी में आयोजित योगा में सैकड़ों की संख्या में लोगों ने हिस्सा लिया। साथ ही संगीत नाट्य अकादमी के कलाकारों द्वारा कथक नृत्य की प्रस्तुति भी की गई।
मैंने ये सोचा कि क्यों एक क्यों ना महायोगी करके हम प्रोडक्शन बनाएँ, जो कि महायोगी भगवान शिव हैं, और हमने आज के ज़माने को जोड़ते हुए इसमें कंटेम्प्रेरी डांस को भी जोड़ा है, जो वेस्टर्न डांस है। तो कथक, कंटेम्प्रेरी और योगा, इन तीनों का मिला के एक हमने समावेश करके इसको दिया है। और मैसेज ये देना चाहेंगे कि सारे भारतीय अपनी संस्कृति, अपने धरोहर को ना भूलें, जो इतने हज़ारों साल से चला जा रहा है। हमारे पास एक खजाना है, वेस्टर्न के पीछे हम जाएँ पर अपनी संस्कृति को ना भूलें, ये बहुत ज़रूरी है।
योग हमारी प्राचीन परंपरा है। हमारे ऋषि मुनि योग करके ही स्वस्थ रहते थे। उस समय कोई चिकित्सक नहीं थे, आधुनिक चिकित्सा नहीं थी। योग करने से, नियमित योग करने से स्वस्थ रहेंगे, कोई बीमारी है वो दूर हो जाएँगे, एनर्जी लेवल बढ़ेगा, शरीर की इम्यूनिटी बढ़ेगी और सांस लेने की क्षमता बढ़ेगी। लंग्स का कोरोना में मजबूत होना ज़्यादा आवश्यक है, तो मैंने अभी जो आसन कराए हैं कुछ आसन, उसमें लंग्स की ब्रीदिंग की कैपेसिटी बढ़ेगी। तो सभी लोग अभ्यास करें। और मैंने जितने लोगों को योग कराया उसमें से 10 परसेंट लोगों को कोरोना हुआ, लेकिन सभी 10 परसेंट जो रिकवर कर गए। वो योग के कारण ही हुआ, क्योंकि वो नियमित योग कर रहे थे, प्राणायाम कर रहे थे, इसलिए वो स्वस्थ।
अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के अवसर पर आज लखनऊ केंद्रीय भवन पर रीजनल आउटरीच ब्यूरो, सूचना प्रसारण मंत्रालय, भारत सरकार के कर्मचारियों ने योगाभ्यास किया। पत्र सूचना कार्यालय भारत सरकार के अपर महानिदेशक आरपी सरोज के नेतृत्व में योगाभ्यास किया गया। श्री सरोज ने इस मौके पर कर्मचारियों को योग के कई आसन के बारे में बताया और उन्होंने होने वाले फायदे का वर्णन किया। उन्होंने कहा कि योग के माध्यम से ही आप निरोगी काया पा सकते हैं। उन्होंने ये भी कहा कि कोरोना महामारी के दौरान बहुत से लोगों को योग से फायदा मिला है। कोरोना की दूसरी बीएफ के दौरान ऑक्सीजन की कमी को दूर करने के लिए योग कारगर रहा है। श्री सरोज ने कहा कि लोगों को योगाभ्यास अपनी दिनचर्या में शामिल करना चाहिए।
विश्व का सातवां योग दिवस पूरे विश्व में मनाया जा रहा है और इसका जो है योगदान हमारे माननीय प्रधानमंत्री को जाता है, जिन्होंने विश्व स्तर पर इसको इतना प्रचारित किया है और यहाँ तक जो है अपने योगदान के बल पर पूरे विश्व में इसको फैलाया है। और इस वर्ष की जो थीम है योग की, यो आरोग्य के लिए योग। तो हम अपने आप को इस महामारी के दौरान जब देखे होंगे कितने आसन ऐसे हैं जो ऑक्सीजन लेवल को तुरंत बढ़ा देते हैं।
भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय महामंत्री संगठन बीएल संतोष और पार्टी के प्रदेश प्रभारी राधा मोहन सिंह उत्तर प्रदेश के दौरे पर आज लखनऊ में हैं। अपने दौरे के पहले दिन आज उन्होंने पार्टी कार्यालय पर पदाधिकारियों के साथ बैठक कर 2022 में होने वाले चुनाव की रणनीति पर मंथन किया। आज सुबह 11 बजे से बैठकों का दौर शुरू हुआ। बताया जा रहा है कि विधान परिषद में चार सदस्यों के मनोनयन पर भी चर्चा की गई। साथ ही ज़्यादा से ज़्यादा लोगों का वैक्सीनेशन किया जाए, इसको लेकर कार्यकर्ताओं को इस काम में जुटने की बात कही गई। पार्टी के प्रवक्ता समीर सिंह ने हालाँकि बताया है कि बीएल संतोष और पार्टी प्रभारी राधामोहन सिंह संगठनात्मक कार्यों को लेकर बैठक कर रहे हैं।
देखिए, माननीय बी एल संतोष जी पिछले दिनों भी संगठनात्मक बैठकों में आए थे। इस बार भी उनका प्रवास संगठनात्मक बैठकों का है। भारतीय जनता पार्टी ने कुछ कार्यक्रम तय किए थे पिछले दिनों, वो कार्यक्रम हुए थे, उनके बारे में चर्चा और आगामी कार्यक्रमों की योजना। संगठन के दृष्टि से उनका प्रवास है और विभिन्न बैठकों में वो रहेंगे। उन बैठकों के माध्यम से आगे भारतीय जनता पार्टी अपनी गतिविधियों को बढ़ाएगी।
सातवें अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के अवसर पर भगवान बुद्ध की प्रथम उपदेश स्थली वाराणसी के सारनाथ में भारतीय पुरातत्व विभाग के सौजन्य से वृहद योग कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इस कार्यक्रम में उपस्थित लोगों द्वारा योग के विभिन्न आसनों, क्रियाओं के माध्यम से अपनी काया को निरोग रखने का संदेश भी दिया गया। इस अवसर पर उपस्थित वाराणसी की महापौर मृदुला जायसवाल ने कहा कि योग भारतीय संस्कृति की सबसे प्राचीन क्रिया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सकारात्मक प्रयास से आज योग को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर स्वीकारा जाने लगा है। यही कारण है कि हम लोगों ने महामारी जैसी बीमारी को भी अपने योग के माध्यम से दूर करने का कार्य किया है। वहीं पर भारतीय पुरातत्व विभाग के स्थानीय निदेशक नीरज सिन्हा का कहना रहा कि योग ने हमारे जीवन शैली को बदल कर रख दिया है। योग के माध्यम से बड़ी से बड़ी बीमारियों को भी हराया जा सकता है।
उनको जो एक योग दिवस के रूप में मनाया जाता है, इसकी उत्पत्ति आप सभी जानते हैं कि हमारे भारत से हुई है। ये एक अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पहुँचाने का काम जो मोदी जी ने इसको किया है, इसके लिए मैं बहुत बहुत धन्यवाद देती हूँ। योग हमारे जिंदगी का बहुत बड़ा सच है, जिसमें हम अपने मन, मस्तिष्क और शरीर को एकाग्र करके अपना चिंतन मंथन और अपने स्वास्थ्य के लिए जागरूक होते हैं। इस बार की थीम है योगा फॉर वेलनेस। आप सभी जानते हैं स्वास्थ्य बहुत ही, जिस तरीके से महामारी हमारे चारों तरफ फैली हुई है, उसमें योग की महत्ता आयुष मंत्रालय ने भी आप लोगों को समझाई होगी और हम ये जानते भी हैं, किसी को समझाने की जरूरत भी नहीं है। हर एक आदमी ये जानता है कि योग हमारे लिए कितना महत्वपूर्ण है।
योग भारत की सबसे प्राचीन विधा है। अगर हम देखें तो सबसे प्राचीन योगी भगवान शंकर हैं, शिव हैं। भगवान शिव ही सबसे बड़े योगी हैं। तो हमारी योग विधा उतनी पुरानी है। उसके बाद जब आप भगवान बुद्ध की चर्चा कर रहे हैं तो उनके जितने भी मुद्राएँ हैं सब योग मुद्राएँ हैं।
कहने का मतलब ये है कि ये सबसे प्राचीन विधा है और इसे शरीर को निरोगी काया रखने के लिए अति प्राचीन काल से इनका प्रयोग किया जा रहा था।
सातवें अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस पर आज ताज नगरी आगरा में पर्यटन मंत्रालय और भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग द्वारा आगरा किले में योग दिवस का आयोजन किया गया। इस मौके पर मुख्य अतिथि के रूप में भाजपा किसान मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष और फतेहपुर सीकरी सांसद राजकुमार चाहर और प्रोफेसर एसपी सिंह बघेल के द्वारा योग कर लाल किले की प्राचीर से जन जागरूकता का संदेश दिया गया। आगरा किला परिसर में आयोजित योग कार्यक्रम में भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग के अधिकारी और कर्मचारियों को योग गुरु द्वारा योग की विभिन्न क्रियाओं को कराया गया। भाजपा किसान मोर्चे के राष्ट्रीय अध्यक्ष और भाजपा सांसद राजकुमार चहर ने कहा कि 21 दिसंबर 2014 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दुनिया के एक सौ तिरानवे देशों को योग के लिए समर्थन और मान्यता दी। उन्होंने कहा कि राष्ट्र के निर्माण के लिए मनुष्य को स्वस्थ रहने के लिए योग प्राणायाम बहुत जरूरी है। वहीं सांसद एसपी सिंह ने कहा है कि योग को अनिवार्य विषय के रूप में प्राथमिक स्कूलों से शुरू होना चाहिए।
सबसे पहले तो आज अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस की बहुत बहुत बधाई और सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएँ। आज मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म के द्वारा आर्कियोलॉजिकल डिपार्टमेंट ने यहाँ लाल किले पर योग दिवस का आयोजन किया। 21 जून आज योग दिवस अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मनाया जाता है। इसके लिए मैं देश के यशस्वी प्रधानमंत्री, विश्वप्रिय नेता, हम सबके नेता माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को धन्यवाद देना चाहता हूँ और आभार व्यक्त करना चाहता हूँ कि उनके प्रयास से 21 दिसंबर 2014 में पूरे दुनिया के एक सौ तिरानवे देशों ने, संयुक्त राष्ट्र संघ के देश हैं, और उन्होंने इसको मान्यता दी, समर्थन दिया और आज पूरी विश्व में आज योग दिवस के रूप में, अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के रूप में मनाया जा रहा है। योग प्राणायाम ये बहुत आवश्यक है हम लोगों के लिए, स्वस्थ रहने के लिए, मन के लिए, तन के लिए और राष्ट्र के निर्माण के लिए। तो मैं योग दिवस की बहुत बहुत शुभकामना देता हूँ।
स्वस्थ शरीर में स्वस्थ मस्तिष्क होता है, स्वस्थ मस्तिष्क से स्वस्थ राष्ट्र का निर्माण होता है। मैं हमेशा कहा करता हूँ कि ये अनिवार्य हमारा एक विषय के रूप में प्राइमरी से शुरू होना चाहिए, बल्कि इस उम्र में कराने के लिए बहुत हैबिट में नहीं आता है, लेकिन बचपन से अगर बच्चों को एडिक्शन करा दिया जाए योगा का, योगा एक एडिक्शन है, अगर जो करने लगा वो कोई भी चीज़ छोड़ सकता है, लेकिन कभी योगा को नहीं छोड़ सकता। इसका एडिक्शन बहुत गजब का है, लेकिन ये बड़ी उम्र में जाकर के हम लोग सीखते हैं तो इससे भागने की कोशिश करते हैं। इसलिए एक थोड़ा सा बजट एक योग शिक्षक हर विद्यालय में अनिवार्य होना चाहिए और अगर हम योग पर थोड़ा सा बजट खर्च कर देंगे तो स्वास्थ्य का अरबों के बजट में बहुत बड़ी कटौती हो जाएगी, सरकार पर कोई वित्तीय भार नहीं होगा।
मेरठ के हस्तिनापुर में सांस्कृतिक मंत्रालय, भारत सरकार के पुरातत्व विभाग मेरठ मंडल द्वारा अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस पर योग किया गया। योगा प्रशिक्षक सवेंद्र कुमार ने योग के दौरान कपाल भाती, मंडूक आसन, पवन मुक्त आसन, उतानपाद आसन, नौकासन, गोमुख आसन, धनु आसन, शशांक आसन, चक्र आसन, वक्र आदि आसन करवाए। मेरठ मंडल के भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण अधीक्षण पुरातत्वविद डॉक्टर डी बी गणनायक ने कहा कि योग करने से जहाँ शरीर स्वस्थ रहता है, वहीं मन भी प्रसन्न रहता है। हमें अपनी दिनचर्या में योग को शामिल करना चाहिए। आज भारत के कोने कोने में योग किया जा रहा है।
अभी हमारा जो यहाँ आज अंतर्राष्ट्रीय योगा दिवस जो मनाया गया, इंटरनेशनल योगा डे, ये भारतीय archaeological survey of India, ministry of culture, उनकी सौजन्य से वाला आज प्रोग्राम यहीं पर किया गया हस्तिनापुर में, जो कि भारत में 75 साइट्स में हमने सिलेक्शन किया गया है मिनिस्ट्री कल्चर की तरफ से। तो आज यहाँ पर हम हस्तिनापुर में योगा दिवस किए मेरठ मंडल के सब कर्मचारी और हमारे कुछ लोग जो आए थे एसोसिएशन के नेशनल सेंट्रल कल्चरल जोन की तरफ से, सब मिलके हमारे यहाँ योगा दिवस किया है।
योग एक विज्ञान है। योग व्यक्ति को शारीरिक और मानसिक दोनों रूप से, दोनों प्रकार से व्यक्ति को फिट रखता है। माना योग करने से कोई भी बीमारी या विकार बॉडी में नहीं रहता। योग एक विज्ञान है। योग कोई किसी धर्म या जाति से इसका कोई संबंध नहीं है। योग जाति धर्म से परे है। योग क्या है? योग एक विज्ञान है और जिसको हम डेफिनेशन दे सकते हैं, oxygenated blood, internal exercise and positive life style is called yoga pranayama. हमारा यही कहना है कि व्यक्ति यदि 10 से 5 मिनट भी डेली योग करता है तो उसको जो है किसी भी प्रकार की बीमारी उसके अंदर डेवलप नहीं हो सकती।
हूँ। आज मैंने योग किया और ये मुझे करके बहुत अच्छा लगा। हम सबको यह करना चाहिए। इससे जो है हमारी जो भी शारीरिक बीमारी हैं वो सब ख़त्म होती हैं और बहुत अच्छा फील भी हम इससे कर सकते हैं। तो हम सबको करना चाहिए, हर रोज़ करना चाहिए।
पूरे विश्व में सातवां अंतर्राष्ट्रीय योगा दिवस मनाया जा रहा है। इस अवसर पर प्रयागराज के उत्तर मध्य क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र प्रयागराज सांस्कृतिक मंत्रालय भारत सरकार के द्वारा भारत की आजादी का केंद्र रहे अमर शहीद चंद्रशेखर आजाद पार्क में अंतर्राष्ट्रीय योगा दिवस पर कार्यक्रम आयोजित किया गया। प्रयागराज की योगा टीचर डॉक्टर दीप्ति तिवारी ने योगा दिवस पर आए लोगों को योगाभ्यास करवाया। साथ ही लोगों से यह अपील भी की कि ज्यादा से ज्यादा योगा करें ताकि निरोग रह सकें। उद्यान विभाग के अधिकारी पंकज तिवारी ने बताया कि कोरोना काल को देखते हुए सोशल डिस्टेंसिंग का पूरी तरह पालन करते हुए लोगों ने योग किया है।
आज सप्तम अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस है। इस कड़ी में अपने देश के 75 ऐतिहासिक और महत्वपूर्ण स्थलों पे भारत का आज़ादी का अमृत महोत्सव मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के द्वारा इसका आयोजन किया गया, जिसमें यहाँ प्रयागराज में हमारे सारनाथ मंडल कार्यालय और प्रयागराज एनसीजेडसीसी के द्वारा ये संयुक्त एक कार्यक्रम था, जिसमें योग और योग से जुड़ी नृत्य शैली और संगीत से संबंधित कार्यक्रम को इस पवित्र जगह पे, जहाँ पे अमर शहीद चंद्रशेखर जी का बलिदान हुआ था, इस जगह को चुना गया और यहाँ पे सामाजिक जो कोरोना काल में सामाजिक दूरी का पालन करते हुए बहुत ही शांति सुव्यवस्थित तरीके से योगा हुआ।
इसमें उत्तर मध्य क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र के सभी योग प्रतिभागी जो पिछले तीन साल से योग कर रहे हैं, आज उन्होंने योगाभ्यास किया है और हम लोगों ने समाज में ये मैसेज दिया है कि चाहे कोरोना काल हो, चाहे कैसी भी बीमारियाँ हो, कुछ भी हो, हम हमेशा योग करते रहेंगे। योग करने की कोई उम्र नहीं होती है। पाँच साल से लेकर हर उम्र के बच्चे, चाहे बच्चे हों, युवा हो, वृद्धा हो, हर किसी के लिए योग है। तो योगाभ्यास करने से हम हमेशा स्वस्थ रहते हैं, हमारी इम्यूनिटी मजबूत रहती है, हमारा बॉडी मेंटेन रहता है और हम दीर्घायु होते हैं।
जनपद कानपुर नगर के Nana Rao park well memorial garden Phoolbagh के अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के अवसर पर लोगों को योग के प्रति जागरूक करने के लिए आजादी का अमृत महोत्सव के साथ अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस का आयोजन किया गया। इस अवसर पर सांस्कृतिक कार्यक्रमों का भी आयोजन किया गया। कार्यक्रम में पधारे बड़ी संख्या में लोगों ने कोविड प्रोटोकॉल के तहत योग किया। इस अवसर पर योग गुरु धीरेन्द्र कुमार द्विवेदी ने योग से असाध्य बीमारियों से मुक्ति का कारण बताया। उन्होंने कहा कि योग के माध्यम से कोविड संक्रमित कई लोगों ने अपने आप को बचाया है। उन्होंने कहा कि योग का हमारे जीवन में बहुत महत्वपूर्ण स्थान है। हम सबको इस विद्या का आदर करना चाहिए। और बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। दीजिए इजाजत। नमस्कार।